Hello everyone, welcome back. तो अभी सुबह का ग्यारह बज रहा है और मैं लग गई हूँ लंच बनाने के लिए। तो इधर मैं प्याज, लहसुन, अदरक को ना चॉपर में चॉप कर दूँगी। तो कभी-कभी क्या होता है ना, मुझे खाना बनाने का मन नहीं करता है, जैसे वो आज का दिन है तो, लेकिन हम लोग बाहर से भी नहीं खा सकते, बाहर का खाना भी मुझे उतना पसंद नहीं है। तो उस समय मैं क्या करती हूँ, मैं एकदम अपना फेवरेट जो बर्तन है ना वो निकालती हूँ कि आज इसमें बनाती हूँ। तो ऑटोमेटिकली ना थोड़ा सा इंटरेस्ट आने लगता है खाना बनाने में। अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है तो एक बार ये आजमा के देखिएगा। और साथ ही साथ ना मैं बाकी काम भी निपटाती रहूँगी, जैसे बर्तन को जगह पे रखना। यहाँ पर ना एग को मैं हल्का सा फ्राई कर रही हूँ तेल में। तो कभी-कभी जैसे सेम सब्जी है ना, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट कर दो तो टेस्ट में भी काफ़ी अंतर लगता है। देखिए इधर मेरा एग भी फ्राई हो गया है। इसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करना है और उसके बाद निकाल लेना है। और फिर उसी तेल में ना मैं तेज़पत्ता डालूंगी और कोई भी खड़ा मसाला नहीं डाल रही हूँ, बस यही एक तेज़पत्ता डालूंगी और जो चॉप किया हुआ प्याज, लहसुन, अदरक है ना उसको डाल दूँगी। और उसको थोड़ा सा चला कर ना मैं इसको ढक के रख दूँगी सिम आंच पे, ये अपना पकता रहेगा। मुझे ना थोड़ा बर्तन भी साफ़ करना था, इसीलिए मैं इसको ढक के ही पका रही हूँ, जिससे कि बंद वो पकते पकते मेरा बर्तन भी धुल सके और सिंक जो है वो थोड़ा खाली हो सके। तो देखिए इधर ना मसाला भी भुन चुका है, तो इसमें जितने भी बेसिक मसाला पाउडर होता है ना वो मैं ऐड कर दूँगी, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और उसको थोड़ा देर तक भूनूंगी। फिर उसके बाद ना एग को मैं डाल दूँगी और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। वो डिपेंड करता है कि आप किसके साथ खाने वाले हैं। हम लोग इसको रोटी के साथ खाने वाले हैं तो इसका जो ग्रेवी हो थोड़ा सा थिक ही रहेगा, इसीलिए मैं ज़्यादा पानी ऐड नहीं कर रही हूँ। और उसके बाद ना इसमें गरम मसाला और नमक भी मैं डाल दूँगी और ढक के थोड़ा देर तक इसको पकाऊंगी। बस छः से सात मिनट में ना एग करी भी बनकर रेडी हो जाएगा। तो देखिए इधर मेरे बर्तन भी धुल चुके हैं, अब स्लैब को भी ना थोड़ा साफ़ कर दूंगी मैं। तो अभी ना हस्बैंड आकर बोले कि वो थोड़ा सा चावल भी खाएंगे, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा चावल भी रख दूंगी पकने के लिए। ये जो ग्रेवी है ना इसको तो मैं रोटी के लिए बनाई थी, लेकिन अभी मैं ना थोड़ा सा पानी बाद में ऐड कर दूंगी क्योंकि काफ़ी थिक ग्रेवी हो जाएगा चावल के साथ, मतलब इतना मज़ा नहीं आएगा खाने में। तो इधर देखिए मेरा एग करी भी बनकर रेडी हो गया है। अब इसमें मैं धनिया पत्ती से गार्निश कर दूंगी। पैरेलली आटा का डो भी तैयार कर लूँगी। गर्मी का टाइम है तो सैलड तो बनना ही बनना है, तो जल्दी से मैं सैलड भी कट कर लूँगी।
तो अब सब खाना खाने के लिए रेडी हैं तो जल्दी से मैं रोटी भी बना लूँगी। तो ये रहा आज का लंच। तो मेरे खाना खाने से पहले ना मैं सारे बर्तन को ना सिंक में रख दूँगी, जिससे जो भी खाना खा कर आए ना तो हाथ धोएँगे ना उधर तो बर्तन जो है उसमें पानी आ जाएगा और मुझे थोड़ा धोने में इजी हो जाएगा बाद में। वैसे भी मैं खा नहीं पाती हूँ बिना टाइडी अप किए, मुझे किचन एकदम साफ़ सुथरा चाहिए तभी मैं जाकर खाना खा पाती हूँ। तो अभी ना शाम का पाँच, साढ़े पाँच बजे का टाइम है और ये देखिए मेरे सोसाइटी में ना कुछ स्टॉल्स वगैरह लगे हुए हैं, काफ़ी रौनक लगी हुई है। मेरे बालकनी से दिखती दिखता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है देखकर। और यहाँ पर मेरा चाय भी रेडी हो गया है। चाय चढ़ाकर ना एक्चुअली मैंने सारे बर्तन धो दी थी तो बस अब हम लोग चाय पीने वाले हैं। चाय पीने के बाद ना मैं सबसे मेजर काम जो है बहुत टाइम से पेंडिंग हो रहा था, उसको सबसे पहले निपटाऊँगी। जैसे कि जो भी वूलन कपड़ा है ना, सबको तो मैं धो दी थी, लेकिन फिर वापस है ना कबर्ड्स में ही चले गए थे। तो सबको निकाल कर ना अच्छे से फोल्ड करके उसको पैक कर दूँगी और दीवान में उसको रख दूँगी मैं। मैं अपने लिए बस एक स्वेटर ना बाहर रखती हूँ, क्योंकि अचानक से ठंड आ जाता है और मुझे मेरे घर में सबसे ज़्यादा ठंड लगती है तो एक हमेशा मैं एक्स्ट्रा अपने लिए रखी रहती हूँ। तो लास्टली अच्छा है कि ये काम भी हो गया, क्योंकि ये जो उलन कपड़े होते हैं ना, ये कबर्ड में ना काफ़ी स्पेस लेते हैं। तो अभी काफ़ी हद तक कबर्ड्स जो है ना वो खाली खाली लग रहा है। मैं ना ढूंढ रही थी कि ये सब कपड़े को रखूँ कहाँ सिक्योर करके, तो मुझे ये बैग मिला। ये आइकिया का बैग है, तो इस अभी टेम्परली मैं इसमें ही रख दूँगी, क्योंकि मुझे कुछ बैग ऐसे दिख नहीं रहे हैं जिसमें मैं रखूँ। और ऊपर मैं वही देख रही थी कि ऊपर का जो स्पेस है ना वो मतलब उसमें उससे डस्ट जा सकता है। तो मेरे पास एक पुराना पिलो कवर रखा हुआ था, तो उसके ऊपर ना मैं ऐसे करके ढक कर रख दूँगी जिससे कि वो डस्ट ना जाए उसमें और वो अच्छी तरह से सिक्योर हो जाए।
तो ये देखिए, ऊपर से ये है, पूरा सिक्योर है और अंदर से तो डस्ट भी नहीं जाएगा। ये पूरा रेडी हो गया। इसको दीवार में रख दूँगी मैं।
तो अभी ना नेक्स्ट डे का मॉर्निंग है, नाइन थर्टी अराउंड हो रहा है। तो अभी हम लोग ना कहीं बाहर जा रहे हैं, तो चलिए कार में बताती हूँ आपको कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं।
हेलो एवरीवन, वेलकम बैक. तो आज संडे है और कल होली, तो अनन्या अभी तो आ नहीं पा रही है, तो हम लोग जा रहे हैं उससे मिलने के लिए। हाँ, तो हम लोग जा रहे हैं उससे मिलने के लिए। और ये अच्छा है कि बहुत दूर नहीं है तो हम लोग प्लान कर सकते हैं। थोड़ा सा तो दूर है, तमिलनाडु में है and we are in Bangalore, लेकिन इतना भी ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, तो आराम से जाके मिल लेते हैं। तो ये एक अच्छा प्लस पॉइंट हो जाता है हम लोग के लिए। तो चलिए आप लोग आप लोग भी ये जर्नी को एंजॉय कीजिए हमारे साथ।
तो जो ये बैंगलोर से तमिलनाडु का जो रोड है ना, जो हाईवे है, वो बहुत ही सीनिक है, बहुत ही अच्छा लगता है, पता ही नहीं चलता इतना लॉन्ग ड्राइव हम लोग करके पहुंच जाते हैं। तो फिर वही अपने फेवरेट रेस्टोरेंट में हम लोग रुक गए थे और नाश्ता वाश्ता किए, क्योंकि घर से ना हम लोग नाश्ता करके नहीं निकले थे। हस्बैंड बोले कि जल्दी निकल जाते हैं, नहीं तो नाश्ता बनाने लगोगी तो और लेट हो जाएगा और रास्ते में हम लोग नाश्ता कर लेंगे। तो वही नाश्ता करके फिर हम लोग निकल गए हैं। तो वहाँ पर भी ना मैं जब हम लोग अनन्या से मिले ना तो मैं कुछ वीडियो तो ली थी, लेकिन वो पता नहीं कहाँ मिसप्लेस हो गया है, नहीं तो मैं डेफिनेटली उसको भी डालती इस वीडियो में। तो ऐसा कुछ वीडियो अभी है नहीं मेरे पास, आ, पता नहीं कहाँ वो मिसप्लेस हो चुका है। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में।